दोस्तों BSNL करेगा सबकी छुट्टी। डेली तीन रुपये खर्च में 300 दिनों का मजा, अनलिमिटेड डेटा और calling. BSNL recharge plan. BSNL की ओर से अफोर्डेबल कीमत में एक प्लान पेश किया जा रहा है। ये प्लान सात सौ सत्तानवे रुपये में आता है। इस प्लान में डेली दो जीबी डेटा दिया जा रहा है, साथ ही अनलिमिटेड वॉइस कॉलिंग की सुविधा दी जाएगी। आइए जानते हैं इसके बेनिफिट्स। इसके बेनिफिट जाने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। यह आपके लिए एक सेकंड का काम है, लेकिन हमारी हमें काफ़ी मदद मिलती है। सरकारी दूरसंचार कंपनी BSNL ने सात सौ सत्तानवे रुपये में एक नया रिचार्ज प्लान पेश किया है। इस प्लान ने जियो, एयरटेल की टेंशन बढ़ गई है। दरअसल ये 300 दिनों की वैधता वाला ऐसा प्लान है जो एक हज़ार रुपये कम कीमत में आता है। बता दें कि जियो और एयरटेल की ओर से एक हज़ार रुपये से कम कीमत में 300 दिनों की वैधता वाला कोई प्लान पेश नहीं किया जाता है। यह एक सस्ता लॉन्ग टर्म प्लान है। इस प्लान का डेली खर्च करीब तीन रुपये है। मिलेगी 300 दिनों की वैधता। BSNL के सात सौ सत्तानवे रुपये वाले प्रीपेड रिचार्ज प्लान में 300 दिनों की वैधता मिलती है। ये प्लान फ्री वॉइस कॉलिंग के साथ आता है। हालांकि इस प्लान में कुछ फायदे सीमित वक्त के लिए दिए जाते हैं। इस प्लान में शुरुआती 60 दिनों तक अनलिमिटेड वॉइस कॉलिंग की सुविधा मिलती है। साथ ही इस दौरान आपको डेली दो जीबी डेटा ऑफर किया जाएगा। साथ ही यूजर्स रोजाना 100 फ्री एसएमएस सुविधा का लुत्फ उठा पाएंगे। वहीं 60 दिनों के बाद यूजर्स 300 दिनों तक unlimited incoming voice call receive कर पाएंगे। हालांकि उस दौरान आप आउटगोइंग कॉल नहीं कर पाएंगे। ये रिचार्ज उन यूजर्स के लिए हैं जो दो सिम कार्ड रखते हैं। 60 दिनों के बाद क्या होगा? इस प्लान में यूजर्स पहले दो माह इनकमिंग और आउटगोइंग कॉलिंग का लुत्फ उठा पाएंगे। इसके बाद 240 दिनों तक केवल इनकमिंग कॉल रिसीव कर पाएंगे। इसके बाद आपको डेटा और कॉलिंग के एक अलग रिचार्ज कराना होगा। BSNL की तरफ से पूरे देश में 4G और 5G service को लॉन्च करने की तैयारी है। BSNL की ओर से कुछ राज्यों में 4G service को शुरू कर दिया गया है। वहीं आने वाले कुछ माह में देश के ज़्यादा राज्यों में 4G service launch करने की तैयारी है। BSNL का प्लान अगले साल के मध्य तक देश भर के सभी सर्किलों को कवर
करने की योजना बना रही है। इसके अलावा दूरसंचार विभाग डॉट ने भी BSNL के 5G network की टेस्टिंग शुरू कर दी है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसी लगी। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।